Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए UPSSSC VDO का टेस्ट लेकर के आया हूं, जिसमें हिंदी के पूरे 50 क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। आप सभी लोग जानते हैं कि UPSSSC VDO का री एग्जाम होना है और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि जिस तरीके से मैं आपको UPSSSC VDO के प्रोवाइड करवा रहा हूं और आपका भी पीईटी का एग्जाम चल रहा है, लेकिन कई लोग जो UPSSSC VDO का एग्जाम देने वाले हैं, काफ़ी लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, लेकिन इंटरेस्ट कहाँ नहीं ले रहे हैं, केवल 500 लाइक में। तो अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दिया करो, उससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, है ना। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाड़ौती बोली है किस उपभाषा की? बढ़िया क्वेश्चन से जल्दी से बताएं। तो यहां पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा सर? हाड़ौती जो है ये पूर्वी राजस्थान की बोली है, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, देखो एक हाड़ौती और हाड़ूतो को ही हम क्या बोलते हैं? जयपुरी। माफ कीजिएगा थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन गलत हो रहा है, ठीक है। जयपुरी, इसी बोली को ही हम क्या जयपुरी बोली बोलते हैं और इसी को ही हम हाड़ौती बोलते हैं, ठीक है। और एक और होता है डुंडाड़ी, ये भी पूर्वी राजस्थान के अंतर्गत आती है। मेवाती आपने सुना होगा, ये उत्तरी राजस्थान के अंतर्गत आती आती है, ठीक है। एक आपने मालवी भी सुना होगा, ये दक्षिणी राजस्थान के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो राजस्थान की जितनी बोलियां हैं वो मैंने आपको बता दी कि कौन कौन सी किस किस के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। और पश्चिमी राजस्थान के अंदर देखो तो मेवाड़ी, बांगड़ी, ये सभी पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। शक्तिशाली, दयालु, शांत वीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको हम क्या बोलेंगे वाक्यांशों के लिए एक शब्द में? तो उसको हम क्या बोलेंगे सर? धीरोदात्य। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। क्या बोलेंगे? धीरोदात्य। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हिंदी में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? अब ये क्वेश्चन जो है वो आपका यूपीएसआई में पूछा जा चुका है। हिंदी शब्दकोश की बात हो रही है, यानी कि हिंदी डिक्शनरी में। तो देखो डिक्शनरी की अगर हम बात करें, छा का क्रम जो है वो किसके बाद आता है? ये का के बाद आता है। किसके बाद सर? का के बाद। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? बढ़िया क्वेश्चन, आसानी से बता सकते हैं कन्नड़ का संबंध। तो सही आंसर हो जाएगा, देखो कन्नड़ का जो संबंध है ना, ये द्रविड़ भाषा परिवार से है, ठीक है। कहां से? द्रविड़ भाषा परिवार से। तमिल हो गया, तेलुगु हो गया, कन्नड़ हो गया, मलयालम हो गया, ये सभी के सभी द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं हैं, समझ रहे हैं ना। तो यहां पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समास बताइए भरपेट में। देखो मैंने आपको बताया, आगे आपको प्रा दिख जाए, प्रीति दिख जाए, आवत दिख जाए, भर दिख जाए, तो क्या लगा देना सर? अव्ययीभाव समास लगा देना। तो यहाँ पर अव्ययीभाव समास आंसर हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन प्यारे दोस्तों क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तत्सम तद्भव शब्द देख लीजिए। मुद्री का तत्सम रूप क्या होगा? बढ़िया क्वेश्चन से आसानी से बता सकते हैं मुद्री का तत्सम रूप क्या होगा। बेहतरीन क्वेश्चन।
तो सही आंसर हो जाएगा सर मुद्रिका, चौथा ऑप्शन करेक्ट। क्या होगा सर? मुद्रिका, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट होगा। बेमेल शब्द को चुनिए, ठीक है, घर, प्रियजन, परिवार, बच्चे। बढ़िया क्वेश्चन है। देखो प्रियजन हो गया, परिवार हो गया, बच्चे हो गए, ये रिश्तों को, रिलेशन को दर्शाता है, जबकि घर जो है वो इससे बिल्कुल अलग है। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस छंद का प्रथम व अंतिम वर्ण या अंतिम शब्द एक सा होता है? बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, मजा ही आ गया। तो कौन सा छंद है? तो सही आंसर हो जाएगा सर कुंडलिया छंद। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये छह चरणों वाला छंद है, कौन सा? कुंडलिया छंद। ठीक है, ये रोला और दोहे के मिलने से बनता है। तो कभी-कभी तो यही पूछ लेते कि कुंडलिया छंद किन किन छंदों से मिलकर बनता है, तो ये रोला और दोहा। ठीक है, पहले के दो दो चरण होते हैं वो दोहे के होते हैं और अंतिम जो चार चरण होते हैं वो रोले के होते हैं। समझ रहे हैं? तो बढ़िया क्वेश्चन था ये। ग्रस्त का विपरीतार्थक शब्द आप बताइए कि ग्रस्त का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो ग्रस्त का विलोम शब्द हो जाएगा सर मुक्त। पहला ही ऑप्शन यहां पर आपका प्यारे दोस्तों क्या होगा सर? करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है, यानी कि जो एक दूसरे के विलोम शब्द नहीं है उसको आपको बताना है। अपेक्षा का विलोम शब्द उपेक्षा दिया है, बिल्कुल ठीक है। अग्रज का विलोम शब्द अनुज दिया है, बिल्कुल ठीक है। उन्नत का विलोम शब्द अवगत दिया हुआ है, बस यहीं पर गलत हो जाएगा, ठीक है ना। उन्नत का जो विलोम शब्द होगा वो होगा अवनत, जैसे उन्नति का अवनति, तो उन्नत का अवनत, अवगत नहीं, तो गा लिखा हुआ है, तो यहीं से गलत हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जो हर समय अपना मतलब साधता हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। तो जो हर समय अपना मतलब साधता हो उसको हम क्या बोलेंगे? तो सही आंसर हो जाएगा सर ऑप्शन नंबर बी, स्वार्थी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, तो उसको हम स्वार्थी बोलेंगे, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, संचारी भाव की कुल संख्या कितनी होती है? बढ़िया क्वेश्चन है, संचारी भाव की कुल संख्या। देखो मन में संचरण करने वाले या आने वाले जो भाव होते हैं उन्हीं को ही हम संचारी भाव या इन्हीं को व्यभिचारी भाव कहते हैं। इनकी जो संख्या होती है वो तैंतीस होती है। कौन सी? तैंतीस। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। जैसे आपने कोई पिक्चर देखी, सपोज कीजिए आप कपिल शर्मा शो देख रहे हैं, अब आप सभी लोग जानते हैं कि उस, उनके शो में हमको कहीं ना कहीं एक जोक सुन के हंसी उत्पन्न होगी, तो जो हंसी उत्पन्न हुई ना जिस कारण, बस उसी को ही हम संचारी भाव कहते हैं। ठीक है, समुच्चय बोधक को कहते हैं।
देखो कितने बार बता चुका हूं कि भैया अव्यय चार प्रकार के होते हैं, संबंधवाचक, समुच्चयबोधक और क्रिया विशेषण, और चौथा विस्मयादिबोधक। और मैंने आपको बताया कि जितने भी अव्यय होते हैं वो सभी के सभी अविकारी शब्द होते हैं। अविकारी जिनमें हम कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकते उनको अविकारी शब्द कहते हैं। तो यहाँ पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में किस भाषा को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया? बढ़िया क्वेश्चन से जल्दी से बताओ। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा sir? Option number C, Hindi को। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राजभाषा है, राष्ट्रभाषा नहीं है। तो कई लोग राष्ट्र और राज्य में फर्क कर लेते। निम्नलिखित में से किस शब्द में रूप साधक प्रत्यय है? जल्दी बताइए, रूप साधक प्रत्यय। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? देखो लड़के में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लड़के शब्द में पुरुष जाति या रूप का बोध होता है, अतः लड़के के रूप में रूप साधक क्या है? प्रत्यय है। बचपन, मातृत्व, ये एकता शब्दवाचक प्रत्यय हैं, समझ रहे? तो प्रत्यय के भी कई भेद होते हैं, जब प्रत्यय पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, त्रुटि वाले वाक्य को चयन करना है और कोई त्रुटि नहीं है तो डी ऑप्शन लगा देना है। ठीक है भैया, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 24, हमारी दुग्धशाला में शुद्ध गाय का घी मिलता है। बस यहीं पर गलती हो गई भैया, हमारी दुग्धशाला में गाय का शुद्ध घी मिलता है या बिकता है, शुद्ध गाय का घी नहीं, पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है? अब आपको बताना है कि इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा। बढ़िया क्वेश्चन से बता सकते हैं, सिंपल सा। पति पत्नी के झगड़े का कारण क्या हो सकता है? हेतु भी एक कारणवाचक अव्यय के अंतर्गत आता है, लेकिन इसका यूज जो है वो यहाँ पर अच्छी तरीके से या सूटेबल जगह नहीं हुआ है। तो पति पत्नी के झगड़े का कारण क्या हो सकता है? तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। असुरक्षित शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं, जल्दी बताओ। असुरक्षित शब्द में उपसर्ग हो जाएगा आ और सु, तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़े फारसी बेचे तेल, यह देखो कुदरत का खेल। तो इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या हो जाएगा? हंसी तो आती होगी ऐसी लोकोक्तियां सुन के आप लोगों को, है ना। तो सही आंसर हो जाएगा योग्यता होते हुए भी व्यवस्था के कारण निम्न स्तर का कार्य करना। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। मुन्ना भैया का वो डायलॉग सुना है ना कि दुख होता है <laughs> जब कोई आप योग हो और आपकी योग्यता कोई ना समझे, तो बस वही वाला खेल है यहाँ पर। इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? इंद्र का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा भूपेंद्र। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। इनमें मैं कुछ नहीं समझा सकता क्योंकि ये वोकैब का सेक्शन है। विसर्ग संधि आपको बताना है, इसमें समझाऊंगा मैं और मजा भी आएगा तुम्हें समझने में कि कौन सा विसर्ग संधि का उदाहरण है।
निरंतर का संधि विच्छेद करोगे तो क्या हो जाएगा सर? नी प्लस अंतर। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा? पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका नियम है कि विसर्ग के विसर्ग के पहले छोटा आ, देखो रा आ रहा और रा में छोटा आ आएगा, बिल्कुल आएगा, और बाद में आपका विसर्ग के पहले छोटा आ या बड़ा आ के अलावा कोई दूसरा स्वर हो और बाद में बड़ा आ छोटा ऊ बड़ा ऊ या या बड़ा या या तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो या या रा लावा हो तो विसर्ग का रा हो जाता है। तो देखो विसर्ग का रा हो रहा है ना, तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नहीं प्लस अंतर, तो यहाँ पर हो जाएगा निरंतर, समझ रहे। इसका जो होगा वो होगा नहीं प्लस अंतर, ठीक है। विसर्ग से पहले क्या है? ना है, और ये व्यंजन है, बाद में क्या है? छोटा आ है जो एक स्वर है, तो क्या हो जाता है? रा हो जाता है। तो देखो रा हो गया तो हो गया आपका विसर्ग संधि, ठीक है। अधोलिखित यानी कि निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में तत्पुरुष समास है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? पराधीन। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। पराधीन का जो समास विग्रह होगा वो होगा पर के अधीन, है ना। पर यानी कि दूसरे, दूसरे, दूसरे के अधीन, कहते नहीं कि पराया, तो ये वही वाला शब्द है। तो पर के अधीन यानी कि दूसरे के अधीन, तो यहाँ पर आपका कर्मधारय समास हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सॉरी तत्पुरुष समास होगा, माफ कीजिएगा, ठीक है। के कारक चिन्ह आ रहा है ना, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? थर्टी फर्स्ट तद्भव। सूरज एक तद्भव शब्द है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अनवीक्षा का संधि विच्छेद क्या होगा? अनवीक्षा का संधि विच्छेद तो ये हो जाएगा अनु प्लस इच्छा, यानी कि तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखना अनु में छोटा ऊ है, ठीक है सर, छोटा ऊ की मात्रा है, इच्छा में बड़ी ई है, ठीक है। जब छोटा ऊ का मेल ई से होता है तो बा बनता है, क्या बा बन गया? हाँ सर बिल्कुल बन गया, ठीक है। और सर इसके बाद बड़ी ई थी तो बड़ी ई की मात्रा लग जाएगी, तो सर ये भी लग गई, तो ये अनवीक्षा हो गया, बिल्कुल हो गया। तो ये किस संधि का नियम है? तो ये यण संधि का नियम है सर, तो यहाँ पर यण संधि होगी, ठीक है ना। चलिए ये मैं ऐसे करता हूँ, मुझे थोड़ी ना कोई याद है या मेरे सामने कुछ ऐसा रखा हुआ है, बस ये है कि मेरे को मैंने ये समझाया पढ़ाया हुआ है और मेरे को बहुत अच्छी तरीके से ये सारी चीज़ें आती हैं, तो मैं आपको समझा पाता हूँ, ठीक है। और आप लोग भी इसको समझ रहे होगे, आपने पढ़ा तो होगा यण संधि, लेकिन जिस तरीके से मैं रूल्स आपको बताता हूँ वो आपने बहुत कम पढ़े होंगे, क्योंकि ऐसा किसी किताब में बहुत मुश्किल है जो मिल जाए, है ना। तो इसलिए कहता हूँ एक बार पढ़ लोगे तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। रामू की फिल इन the blanks केवल इसलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी फिल इन the blanks अधिक बुद्धिमान है।
रामू की उपेक्षा केवल इसलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी अपेक्षा अधिक बुद्धिमान है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अनेकार्थी शब्द अब्ज के गलत विकल्प का चयन कीजिए। अनेकार्थी बता चुका हूं कि शब्द तो एक है, ये शब्द है, अर्थ बाकी अलग अलग है। पर्यायवाची में अर्थ शब्द बहुत सारे हैं लेकिन इन सभी का अर्थ एक ही है, तो इसको बोलते हैं हम पर्यायवाची और अनेकार्थी में डिफरेंस। ठीक है, तो अब्ज का अनेकार्थी शब्द कौन सा नहीं है, क्योंकि गलत विकल्प आपको बताना है। मेघ होगा तीसरा ऑप्शन करेक्ट। गरीबों की सहायता करो मैं गरीब शब्द क्या है, तो गरीब शब्द जो है वो क्या हो जाएगा, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका जातिवाचक संज्ञा शब्द, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। यह दृश्य बहुत सुंदर है, मैं बहुत सुंदर कौन सा विशेषण है? बहुत सुंदर में देखो प्राविशेषण, बहुत शब्द जो है वो एक प्राविशेषण हो जाएगा। कैसे, जैसे मैंने आपके सामने लिख दिया सीता सुंदर लड़की है, तो सुंदर शब्द यहाँ विशेषण है। अब मैंने लिख दिया सीता बहुत सुंदर लड़की है, तो देखो बहुत शब्द ने बहुत शब्द ने सीता की सुंदरता पर चार चांद लगा दिए, बस वही शब्द आपका प्राविशेषण कहलाएगा। मतलब जो विशेषण की भी विशेषता बताए उसी को प्राविशेषण कहते हैं, या आम बोलचाल में जो किसी के गुण पर चार चांद लगा दो उसको प्राविशेषण कहते हैं। बहुत शब्द प्राविशेषण हो जाएगा और सुंदर शब्द विशेषण होगा। इसमें बहुत सुंदर में कौन सा विशेषण होगा, तो इसलिए मैंने प्राविशेषण लिख दिया क्योंकि आगे बहुत शब्द आ रहा, समझ गए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक से छह तक में आपको अरेंज करना है अच्छे से, बढ़िया क्वेश्चन है। व्यवसायिक बाराती अपने अनुभव का लाभ उठा गांव में घुसपैठ करते, मीठे से उबे हुए छाछ राबड़ी का जुगाड़ बिठा लेते, दूसरे लोग तब मन महोस कर रह, कर रह जाते। निपुण बाराती अपनी पहचान निकालकर अच्छे बिस्तर स्थान का लाभ उठाते और इसी का इसी समय का सदुपयोग करके नए रिश्तों का ताना बाना बुनते। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने अपने सुधी पाठकों के लिए हम आज से, उसी को भी अरेंज करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में देखो दो ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे और एक ऑप्शन ये है, थोड़ा सा छोटा कर ले रहे तो आपको सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। ठीक है, अपने सुधी पाठकों के लिए हम आज से चंद्रकांता उपन्यास का अविकल्प रूप प्रस्तुत कर रहे हैं।
ताकि इसकी ऐतिहासिक गरिमा अक्षुण्ण रहे और नई पीढ़ी तक अब यह अपने मूल स्वरूप में जाए, किसी फिल्मी अनुवाद का परिवर्तित होकर नहीं, अतएव हमने इसको उसी रूप में रहने दिया है जैसा यह था, है ना। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, रा वाला पहले, फिर या वाला, फिर वा वाला, फिर ला वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मीनाक्षी का अर्थ क्या होगा? मीनाक्षी मछली की तरह आ, गोल आंखों वाली, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सदा एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है जिसका हम हमेशा एक वचन के रूप में प्रयोग करते हैं? सहायता, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। महान व्यक्तियों में भौतिक वस्तुओं के प्रति फिल इन the blanks पाई जाती है, वाक्य में फिल इन the blanks के स्थान पर सही शब्द या उचित शब्द आपको रखना है। महान व्यक्तियों में भौतिक वस्तुओं के प्रति निर्लिप्तता पाई जाती है, पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगत जनायो जी सकल सो हरि जानियो नाही, ज्यों आखिन सब देखिए आखिन ना देखी जाही। मैं आपको बताना है कि कौन सा अलंकार है। यहाँ पर आपका उदाहरण अलंकार हो जाएगा। अब आप बोलोगे सर कैसे, जो ऊपर वाली लाइन है उसका उदाहरण, मतलब किसी भी लाइन का उदाहरण देकर के, किसी भी बात को उदाहरण देकर के समझाया जाए तो वहां पर आपका उदाहरण अलंकार होता है। समझ रहे? जहां पहले कोई बात कहकर उससे मिलती जुलती बात द्वारा दृष्टांत दिया जाए लेकिन समानता किसी शब्द द्वारा प्रकट ना हो तो वहां दृष्टांत अलंकार होता है। तो ये दृष्टांत अलंकार की हो गई। हम बात कर रहे हैं उदाहरण अलंकार की, ठीक है। तो यहाँ पर आपका उदाहरण अलंकार होगा। कोई बात को उदाहरण देकर के समझाई जाए तो वहाँ उदाहरण अलंकार होगा। उसने उसे छल से पराजित किया, में छल से कौन सा कारक है? छल से, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखो छल उसके पास है तभी तो उसने छल से पराजित किया, से कारक चिन्ह का यूज जोड़ने के लिए करण कारक पहला, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक लिंग की दृष्टि से शुद्ध है। सम्राट का स्त्रीलिंग शब्द सम्राटी दिया हुआ है, गलत है। स, क्या होता है? सम्राट का जो स्त्रीलिंग शब्द होगा वो साम्राज्ञी होता है, ठीक है, या सामग्री, ठीक है। और वीरांग वीरांगना का दिया हुआ है वीरांगना, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा क्योंकि वीर का वीरांगना होता है, है ना, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा गलत। हमको तो सही छांटना है। गोप का गोपनी दिया हुआ है, गोपिनी, तो ये गलत है। सुलोचना, सुलोचन का सुलोचना दिया हुआ है, ये बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, चौथा ऑप्शन करेक्ट है। कल्पांत शब्द में कौन सी संधि होगी? कल्पांत का संधि विच्छेद क्या होगा? कल्प प्लस अंत, कल्प में पा और उसमें पा, छोटा आ, सॉरी कल्प में पा आ रहा तो छोटा, अंत में आ रहा तो छोटा, छोटा छोटा मिलके क्या बनाएंगे सर? बड़ा, बड़ा मिल रहा, बिल्कुल बन रहा। तो यहाँ पर कौन सी संधि होगी? दीर्घ संधि होगी। तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रसोई घर में कौन सा समास होगा? रसोई घर का समास विग्रह आपको करना है, तो ये हो जाएगा रसोई के लिए घर, पहला ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? जो वाक्य शुद्ध है उसी का आपको चयन करना है। क्वेश्चन नंबर 47, यानी ये एक शुद्ध वाक्य है, पहला ऑप्शन करेक्ट। यहाँ पर भी आपको शुद्ध वाक्य बताना है, उसमें शुद्ध शब्द बताना, माफ कीजिएगा, इसमें शुद्ध वाक्य बताना है। स्नेहा ने गीत की दो चार लड़ियां गाई, लड़ियां गलत लिखा हुआ है। परीक्षा की प्रणाली बदलना चाहिए, मुझे बड़ी भूख लगी है, केरल हिंदी भाषा का प्रांत है, ये बिल्कुल ठीक है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वसंत के चार पर्यायवाची दिए हुए हैं, एक वसंत का पर्यायवाची नहीं है, जो वसंत का पर्यायवाची नहीं है उसी का चयन करना है। कांतार, ये जंगल का पर्यायवाची है ना कि बसंत का, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ असंभव होना नहीं होगा? ध्यान रखना, क्वेश्चन उल्टा पूछा है, यानी कि तीन मुहावरे का अर्थ हो सकता है असंभव होना, एक मुहावरे का अर्थ नहीं है असंभव होना, तो किस मुहावरे का अर्थ नहीं है उस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 50 हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम UPSSSC PET के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।